लाइफ हमेशा बहुत ही अनेक्सपेक्टेट से टरंस लेती है किसी ऐसे टरंड पर कब हमें प्यार हो जाए कि हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं इसे एक ब्यूटिफुल सी थीम के साथ आज के हमारी मुवी ते प्रोपोजर 2009 की एक रोमैंटिक हॉलिवड मुवी आती है इसकी स्टोरी लाइन को बता ना स्पोयलर होगा बटाया शोरियो कि एक बहुत ही अच्छी मुवी है तो अंदग इस वीडियो को जरू देखेगा अगर आपको एक्सपेशन चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा अब बिना इस देरी के एक्सपेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन क्यारेक्टर मार्गरेट को देखते है जग पूप पुब्लीशिंग कमपनी में एटिटर थी है हमारा सेकर्ड मेन क्यारेक्टर जिसका नाम है एंड्रू यह उसके लिए असिस्टन्ट था वाज जरा उटने में लेट हो गया तो जल्दी से रेडियो कर कॉफी लेकर मार्गरेट के पास बहुत जाता है जाते-जाते उसके हाथ से कॉफी भी नीचे किर गई थी मार्गरेट अब तक ऑफिस में आई नहीं थी तो डर कर जल्दी से अपना शर्टो बदल लेता है इसके लिए अपने कोवरक और को उसे एक गेम के बहुत ही एक्सपेंसियो टिकिट भी देने पड़े थे जब भी मार्गरेट ऑफिस में आती है तो फर्स्ट परसन हमेशा सब को मेल कर देता है कि ऑफिस में आ चुकी है तो सब लोग काम करने लग जाते है वो बहुत ही जादा स्टिक्ट है उसके किलाव कोई भी नहीं जाता मार्गरेट चाहती थी कि एक आर्टिस्स भूग लिखे पर वो लिखने के लिए रेडी नहीं था तो मार्गरेट खुद उससे कॉल करती है वह अच्छे से बात करकर उसने भूग लिखने के लिए उसे कन्वेंस कर ही दिया था वो अपनी coffee पर notice करती है कि एंड्रू का नाम लिखा हुआ है उसने बुछा कि मेरी coffee को क्या हुआ एंड्रू ने कहा के एक नीचे गिर गयी थे मॉखरेंट ने कहा कि हम दोनों एक ही टाइब की coffee पीते है अगर तुम उससे डर कर सेम की coffee buy करते हो तो बहुत ही pathetic है एंड्रू सस्वुष में उससे डरता था, इसी वज़े से सेम कफी बाई करता था और इसके बाद दुनों मिलकर एक employee के office में जाते है उस artist को book लीने के लिए मनाने का काम उस employee का था पर एक काम Margaret को करना पड़ा, इस वज़े से वह बहुत ज़ादा गुस्सा थी उससे confront करती है और उससे पता चलता है कि उस employee ने try भी नहीं किया था इस वज़े से उसे fire कर देती है, वो employee बहुत ज़ादा गुस्सा हो गया और office में सब के सामने उससे बहुत गालिया देता है, उसने Margaret से का तुम अकेली हो, इसी वज़े से अपना frustration सब लोगों पर उतारती हो इसके बाद Margaret Andrew से गयती है, हमें विकेंड पर भी काम करना पड़ेगा उस employee के सारे contract समित देखने पड़ेंगे Andrew के grandma का 19th birthday आने वाला है, तो इस वज़े से वो घर पर जाने वाला था पर हम Margaret की वज़े से नहीं जा पाएगा नेकसे में Margaret को उसके boss उसके पास बुलाते हैं तो यह थे हैं, तुमारे immigrant office के call आया था वो तुम से appointment लेना चाहते थे, पर तुम बहुत ही busy थी और without permission तुम किसी अलग country में भी गई हुई थी तो इस वज़े से अब वो तुमें deport कर देने वाले है Margaret को इसे shock लगता है, उसे लगा कि कुछ नगुछ तो कर सकती है पर इसमें वो कुछ भी कर नहीं सकती थी अगर वो इस country में नहीं रह रही है, तो इस office में भी काम नहीं कर सकती अजानक से जब यह meeting हो रही थी, तो Andrew से लेने के लिए आया तो Margaret को एक idea आता है, कि अगर वो Andrew से शादी कर लेगी, तो यहां की citizen वो बन सकती है उसने अपने boss से कहा, कि मेरे बास आपको देने के लिए एक news है मैं और Andrew हम दोनों शादी कर रहे है, इतने दिनों से एक साथ हम काम कर रहे है unexpected moment पर हम दोनों को प्यार हो गया यह सब सुनना Andrew के लिए एक shock ही था, वो अपने boss के खिलाव जानी सकता, तो हाव में हाव मिलाता है बहुत से पूरी Margaret की चाल समझ गया, पर उसे कहते हैं, सिर्फ इन सब चीज़ों को लीगल कर देना ओफिस में जब सब लोगों को Andrew और Margaret के बारे में पता चला, तो Andrew के लिए सब को बहुत ही बुरा लगता है क्योंकि Margaret अब उसका जीना बरबाद कर देगी Andrew Margaret से बुछता है कि तुम्हें सब कर क्या रही हो Margaret ने कहा कि अगर तुमने मुझसे शादी नहीं की, तो तुम कभी भी व्राइटर बन नहीं पाऊगे Andrew का व्राइटर बनना यही एक सबना था, और इसी वज़े से जॉब कर रहा था Margaret कहती है, हम शादी करकर जल्दी से डिवास ले लेंगे, कोई भी प्रॉलम नहीं होगा इसके बाद यह दोनों immigration के office में आ है, यह दोनों शादी कर रहे हैं, यह वहाँ के officer Gilbert को बता देते है Margaret ने जिस employee को अभी अभी fire किया था, उसने already Gilbert को call कर दिया था Gilbert को बता था कि Margaret और Andrew एक fake शादी कर रहे है, उन्हें इस बात के लिए confront करता है तो Margaret ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, हम दोनों सिर्फ काम करते थे, तो इस वज़े से unexpected moment पर हमें प्यार हो गया इस बात पर Gilbert उन पर believe नहीं करता, उनसे कहता है, वीकेंड खतब होने के बाद हम तुम दोनों का interview लेंगे अगर इस interview में दोनों का एक दूसरे के बारे में जादा पता नहीं है, तो Andrew को जेल हो जाएगी और Margaret को फिर से उसकी country में फेज दिया जाएगा अफिसर ने फिर से Andrew को एक chance दिया, सब कुछ सच कहने के लिए, पर Andrew कुछ भी पताता नहीं अफिसर ने पुछा कि तुमारे parents को क्या सब कुछ पता है, Margaret के parents नहीं थे तो Margaret कहती है, Andrew के parents को हम इस weekend पर बताने वाले हैं यहाँ से निकलने के बाद, Margaret Andrew को appointment वेगिरा इन सब चीजों के instruction दे रही थी पर अब Andrew उसकी कुछ भी बात मानने नहीं पड़ती है, अब इस मोके का फायदा उठाकर Andrew Margaret से गया था इंटर्व्यू में जो भी questions वो पुछने वाले थे, इस सब Andrew को Margaret के बारे में पता था और Margaret Andrew के बारे में कुछ भी जादा चानती नहीं, इस पूरे weekend पर वो Andrew का जानने की कुशिश करेगी Andrew के टाउन पर पोशने के बाद उसकी mother और grandma ने इनका स्वागत किया, उनने देखकर बहुत ही खुश थे Margaret की age Andrew से पड़ी है, तो इनके लिए ज़रा surprise था, पर फिर भी इस बात को accept कर लेते हैं Andrew और उसके father हमेशा जखकरते रहते हैं, तो इस वज़े से उसे लेने के लिए नहीं आये थे Margaret ने पूरे town में notice किया, कि हर जगह और Paxton ने लिखा हुआ था, यानि कि हर shop ये Paxton का था Andrew का पूरा नाम में Andrew Paxton है, इसका मतलब है ये पूरा town उसकी family own कर दिया, वो इतना ज़ादा अमीर है, इसके बारे में Margaret को कभी भी पता नहीं था Margaret ने town के एक hotel में reservation किया हुआ था, पर पूरा town Andrew के family own कर दिया, तो इस वज़े से grandma ने already reservation कैंसल कर दिया था वो चाते थे कि Margaret उनके साथ ही रहे, ये फिर boat पर वेट कर एक island पर जाते है, और वही पर उनका घर था बेचारी Margaret पानी से बहुत ज़ादा तरती थी, तो इस वज़े से jacket पहन करी boat पर वेट ही Margaret ने Andrew से पूछा कि तुमने मुझे बताया क्यों ने, कि तुम इतने ज़ादा अमीर हो Andrew ने कहा कि मेरी family reach है, मैं नहीं हूँ जब एक घर बर पहुचे, तो इनके लिए एक बड़ी party रखी गई थी Margaret Andrew के father से मिल दिया, Margaret जो भी काम करती है, इस profession को थोड़ा सा भी respect नहीं करते है उन्हें इसके बारे में ज़ादा पता भी नहीं था Andrew का इस तरीके से अपने passion को follow करने के लिए खर छोड़ कर जाना, उसके father को अच्छा नहीं लगता तो इसी वज़े से वो ज़रा bitter थे father ने Andrew से कहा, तुम अपने boss को date करे हो, यह सिर्फ opportunity पाने के लिए Andrew कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं actual में उसे pair करता हूँ वो अपने father से गुसा हो जाता है, और सब लोग को बता देता है, कि Margaret उसकी fiance है इन दोनों के लिए सब लोग बहुत खुश थे, ग्रैंड मो और मदर ने Margaret से पूछा कि Andrew ने तुम्हे प्रपोस कैसे किया था, इन दोनों के पास कोई भी स्टोरी नहीं थी तो Andrew कहता है कि Margaret को स्टोरी सुनाना बहुत अच्छा लगता है, वो ही तुम्हें बताएगी इसके बाद ग्रैंड मा ने Margaret और Andrew को उनका रूम दीखाया, वोने एक कंबल देती है और कहती कि इसका नाम Baby Maker है इसे ओडने के बाद बहुत सारे लोग को Babies हुए है, एंडू डर कर तुरंद इसे फेक देता है एक ए रूम होने की वज़े से एंडू को बिचारे को नीचे सोना पड़ा सुबा होने के बाद Margaret को Artist का कॉल आ है, उसे लग रहा था कि वो Book नहीं लिख सकता तो उसे convince करने के लिए Margaret उसे बात कर दिया, जरा range आनी रही थी तो बाहर चली के एंडू के घर पर एक छोड़ा सा डॉग भी था, वो भी उसके पीचे-पीचे बाहर आ जाता है डॉग को Eagle से खत्रा था, Eagle ने डारेकली उस डॉग को उठा लिया Margaret अपना फोन Eagle को मार कर डॉग को बचा लेती है, पर बाद में Eagle ने उसका फोन ही ले लिया उस Eagle के पीचे बाग रहे थी, यह सब बहुत ही जादा funny था Grandmore और मदर उसे देखकर बहुत ऐसते हैं, एंडू ने Margaret से बूचा कि तुम वरीड क्यो हो Margaret कहती है कि Eagle मेरा फोन लेकर गया, एंडू कहता है कि वरी मत करो, हम सीटी में जाकर उसे लेकर आएंगे Grandmore और मदर उन्हें देख रहे थे, तो एंडू ने कहा कि मेरे गले लग जाओ, उसका फाइदा उठाने लग गया था Margaret कहती है, जादा मजे मत लो, वरना तुम्हारी नीन में तुम्हें मार डालूंगे इसके बाद एंडू अपने फादर से मिला, कल रात फादर ने उसे जो भी कहा था, इसके लिए उसे सौरी कहते है इसके बाद हो गयते हैं, मैंने सारा बिजनेस खड़ा किया, यह सिर्फ तुम्हारी ले किया और अब तुम्हें नहीं करना चाते हैं, तो इस वज़े से मुझे ज़रा बुरा लगता है एंडरो ने कहा कि मैं मेरा पैशन फॉलो कर रहा हूँ, इसमें उसे कुछ भी गलत नहीं लगता फादर ये बात समझ नहीं पाते हैं, तो फिर से इन दोनों में जगड़ा हो गया थोड़ी दर में मदर और ग्रेंड माय मागरेट को सिटी में लेकर रहा है उसे एक लब में लेकर जाते हैं, जहाँ पर रमोन उनके लिए स्ट्रिप कर रहा था रमोन ये उनका ही इंपलाई है, उनके घर पर वो ऐस अ शेप भी काम करता है ये मागरेट के लिए बहुत ही वियर्ड है, ये इस पार्टी में एंडरू के एक्स गर्फरेंड में उनके जॉइन कर दिया रमोन मागरेट को स्टेज पर ले जाकर उसके साथ डांस करता है यह उसके लिए बहुत ही weird था वो फिर इस party से ज़रा भार आजा दिया उसके पास Andrew के ex girlfriend भी आके उसने कहा कि तुम बहुत ही lucky हो कि Andrew तुमारे पास है Margaret ने पूचा कि तुमारा और Andrew का break up क्यो हुआ वो गहती कि हम high school में date कर रहे थे उसके बाद Andrew को लग रहा था कि New York में जाकर वो अपना passion follow करे वो चाहता था कि मैं भी उसके साथ हू पर मैं हमेशा इसी town में रही हूँ इसी वज़े से उनका break up हो गया इस सब लोग जब घर पर वापस आया तो Andrew गुस्से में लकड़या तोड रहा था ये बाद उसकी मदर ने नोटिस कि और डारिकली फादर के पास आई वो गयती कि तुमारी वज़े से Andrew अब घर पर नहीं आता अगर ऐसा ही चलता रहा तो हमारे साथ वो कोई भी relationship नहीं रखेगा और ये वो नहीं चाहती थी मागरेट इनका जगड़ा सुनकर अपने रूम में चली जाती है वो शावर ले रही थी और बाद में उसने रियलाइस क्या उसके पास टॉवेल नहीं है Andrew headbone लगा कर अपने रूम में आया मागरेट टॉवेल लेने की कोशिश कर रही थी पर डॉग उसे रोक रहा था वो जल्दी जल्दी से डॉग से पीछा चुड़वा कर बाहर आ जाती है तब ही वो Andrew के उपर गिर गए ये दोनों नूड थे तो इनके लिए बहुत ही वियर्ड बन जाता है रात में मागरेट एक गाना गुनगुना रही थी तो एन्डू ने कहा कि मुझे इसके बारे में पता नहीं है मागरेट कहती कि बहुत ही फेमस बैंड है वो एक गाना गुनगुना देती है तो एन्डू कहता है कि मुझे पता था मैं सिर्फ तुमारा गाना सुनना चाता था मागरेट एंड्रू को जिस तरीके से ठीट करती है तो उसे बुरा लगता है उसने कहा कि जब मैं 16 साल की थी तो भी मेरे पैरेंस की डेट हो गई थी तब से हो हमेशा अकेले ही रही है इस वाज़े से कभी भी उसकी लॉंग टम कोई भी रिलेशनशेप रही नहीं एंड्रू को भी उसके लिए बुरा लगता है सुबह उने पर मदर इनकी लिए ब्रेकफास लेकर आए तो जल्दी से एंड्रू मारेट के बेड़ में आ गया मदर के बीचे-बीचे फादर भी आए उनसे पुछते हैं कि अगर तुम दोनों शादी करने ही वाले हो तो इसे विकेंड पर कर लो ग्रैंड मा को भी बहुत अच्छा लगेगा पहले तो यह मना कर रहे थे और बाद में ग्रैंड मा भी आके वो गयती कि अगर मेरी डेथ होके तो मैं तुम्हारी शादी देख नहीं पाऊंगे इस इमोशनल ब्लैक मेल की वज़े से दोनों मान जाते हैं सब जाने यह दोनों करीब आने लग गए थे यह बाद मागरेट रियलाइस करकर वहाँ से चली जाती है वो अक्यली बाइसिकल राइड करने के लिए वो अपने आप से कह रही थी जादा इमोशनल मत बनो इस सिर्फ एक बिजनेस डील है इसके बाद एंडु और मागरेट भी अपने इसको लाइक करता है पर एंडु अब उसे लाइक नहीं करता था टाउन में ग्रैडमा और मदर इन दोनों से मिल जाते हैं वो मागरेट को एक शॉप में लेकर गया है ग्रैडमा उसे एक वेडिंग ट्रेस देती है कहती है मेरी शादी भी इसमें हुई थी मैं च उसे फोस किया कहती है तुम इसमें बहुत ही ब्यूटिफुल लग रही हो तुम्हें लेना ही पड़ेगा इन सब बातों की वज़े से मागरेट डिस्टब होके वो एंडु के साथ बोट में चाड़कर जल्दी से आगे चली जाती है उसने एंडु से खा कि मैं भूल गई एक्चुल में फैमिली होना क्या होता है मैं जो भी कर रही हूए बहुत ही गलत कर रही हूँ अगर सबको इसके बारे में पता चलता है तो उनका हार्ट ब्रेक हो जाएगा वो बोट बहुत ही फास चला रही थी उनका एक्सिडेंट हो सकता था तो एंडु ने बोट उससे ले लिए वो जल्दी से इसे टन करता है और मार्गरेट पानी में नीचे गिर गई उसे देना आता नहीं था तो बहुत ज़्यादा डर गई थी पर एंडु ने उसे बचा लिया उसका खैल रखता है ये दोनों जब घर पर आये तो एंडु के फादर के साथ एमिग्रेशन प्यार करते हैं और वहाँ से वाँ चला किया मागरेट ने कहा कि तुम मेरे लिए सब कुछ कर क्यों रहे हो एंडु कहता है कि अगर मेरी जगाँ पर तुम ओती है तुम भी यही करती है साम में इनके बास ग्रैम gebा माई और मागरेट को अपने रूम में लेकर जाती है कहती कैसे और सब लोग को बेवकुफ नहीं बना सकती है उसने वेडिंग रोक दी और सब लोग को सब कुछ सच सच बता दिया एंड्रू उसके पीछे-पीछे रूम में आया उसने एंड्रू के लिग लेटर लिखा था वो गये थी कि तुमने जो बुक लिखे है यह एक्चुल मे आई एंड्रू गहता कि मार्गेरिट पर बहुत जादा गुशा हूँ उसने मेरा जीना हराम करकर रखाय एस गल्फरंट को पता था कि एंड्रू मार्गेरिट से बहुत ही प्यार करता है तुम उसे जाने दो कि एंड्रू पर जल्दी जल्दी निकलने लग रहे हैं उसके way of thinking बहुत ही अलग-अलग है पर तुम दोनों family हो तो इस वज़े से तुम्हें जगड़ना नहीं चाहिए मेरे मरने से पहले मुझे तुम promise करो कि कभी भी नहीं जगड़ोगे यह दोनों promise करते हैं तब ही ग्रैंडमा उटकर खड़ी होके उसे heart attack आया ही नहीं था उसने फिर पाइलेट से कहा कि जल्दी से हमें एरपोर्ट पर लेकर चलो यह सब लोग जब तक एरपोर्ट पर पहुचे तब तक बहुत ही लेट हो चुका था अल्रेड़ी मार्गरेट वहाँ से चली गई थी क्रैंडमा और मदर को बहुत ही बुरा लगता है फादर ने बुचा कि यह सब हो क्या रहा है मदर कहती कि मागरेट भी एंड्रो से प्यार कर दिया उसे heart नहीं करना चाती थी तो इसी वज़े से वो चली गई अब इसके बाद हम फिर से मागरेट को अपने ऑफिस में देख क्याता हूं हमारे बीच जो भी हुआ यह बहुत यूनिक था मागरेट कहती कि मुझसे प्यार करना है बहुत ही हार्ड होका एंड्रो के अद्धा की रिलेक्शन्शिप हार्ड होती है इसके बाद हम इनकी इमिग्रेशन की इंटर्वी देख सकते हैं जो सक्सेस्फुल सब्सक्राइब और अपने आपका ख्याल रखिया है